नमस्कार दोस्तों, दुनिया में कई तरह के लोग होते हैं जिनमें से कुछ तो वास्तविक होते हैं और कुछ काल्पनिक, लेकिन कुछ प्रजातियां ऐसी होती हैं जिन्हें ना तो वास्तविक कहा जा सकता है और ना ही काल्पनिक। ऐसा इसलिए क्योंकि ना तो ऐसे लोगों के होने के कोई सबूत मिलते हैं और ना ही इन लोगों के अस्तित्व को पूरी तरह से झुटलाया जा सकता है। यह लोग इतने मिस्टीरियस होते हैं कि इनके बारे में पूरी तरह से जानकारी किसी के पास नहीं होती। ऐसी ही प्रजाति का नाम है vampire. यह लोग ना तो पूरे रूप से इंसान होते हैं और ना ही पूरी तरह से जानवर, और यह लोग ना तो पूरी तरह से जीवित होते हैं और ना ही पूरी तरह से मरे हुए। तो आइए जानते हैं इन वैम्पायर्स के बारे
जब भी हम vampire शब्द सुनते हैं तो हमारे दिमाग में केवल एक ही नाम आता है और वो नाम है ड्रैक्यूला। लेकिन इस दुनिया में केवल एक ही vampire नहीं है, इस दुनिया में ऐसे हजारों vampire हैं जिनके इतिहास में कई सच्ची कहानियां मौजूद हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं ऐसे ही असली वैम्पायर्स की सच्ची घटनाएं, जहां पर इन खूनी वैम्पायर्स ने लोगों का खून चूस कर उनकी जान ले ली। और जानेंगे दुनिया की पहली लेडी vampire की कहानी और कब्र से मुर्दों को निकालकर वापस जिंदा कर देने वाली vampire की एक डरावनी और सच्ची घटना। तो जिस
इतिहास में पाए जाने वाले डॉक्यूमेंट्स के अनुसार vampire वह प्रजाति होती है जो यूं तो मरे हुए लोग होते हैं, लेकिन किसी खास दिन वह जाग उठते हैं और अपनी कब्रों से बाहर निकल आते हैं। जागने के बाद यह लोग अपनी भूख को शांत करने के लिए इंसान या किसी जानवर का खून पीना पसंद करते हैं और फिर सूर्योदय होने से पहले वापस अपनी कब्रों में सो जाते हैं। इतिहास में ऐसी कई सारी घटनाओं का जिक्र है जो vampire के होने की तरफ इशारा करती हैं, लेकिन विज्ञान की अगर माने तो vampire के कोई अस्तित्व नहीं है, क्योंकि विज्ञान के मुताबिक किसी मरे हुए इंसान का फिर से जिंदा होना संभव नहीं है। इतिहास में vampire से संबंधित दो कहानियां बहुत फेमस हैं, तो आइए जानते हैं उनके बारे में। नंबर वन है पीटर द ब्लड सकर। सन 1700 के समय में vampire और उनसे जुड़ी घटनाएं बेहद प्रचलित थीं। सन 1700 से 1730 के समय को ड्रैकुला का समय माना जाता है। उन दिनों यूरोप और इंग्लैंड जैसी जगहों पर vampire का नाम लेने से भी लोग डरते थे। सन 1725 में किसी लोया सर्बिया नाम से जगह पर एक किसान था जिसका नाम पीटर था। उसकी मौत हो गई, लेकिन पीटर की मौत के कुछ दिनों ही बाद कुछ ऐसा घटित हुआ जिसे देखकर लोगों के रोंगटे खड़े हो गए। अपनी मौत के तीन दिन बाद पीटर 10 साल के बेटे के पास आया और अपने बेटे से कुछ खाने के लिए मांगा। उसके बेटे ने पीटर को खाना दे दिया और पीटर वहां से चला गया। लेकिन अगले दिन पीटर फिर से अपने बेटे के पास आया और खाना मांगने लगा, लेकिन इस बार उसके बेटे ने पीटर को खाना देने से इनकार कर दिया। अगली सुबह पीटर का बेटा मृत अवस्था में पाया गया और उसके शव को देखकर साफ पता चल रहा था कि उसके बच्चे के शरीर में खून की एक भी बूंद नहीं है, क्योंकि उस बच्चे का शरीर पूरी तरह से सफ़ेद पड़ चुका था और उसकी आंखें खुली हुई थीं, जिन्हें देखकर लग रहा था मानो बच्चे ने मरते समय कोई बेहद खौफनाक चीज़ देख ली है। उस बच्चे के डेड बॉडी में सबसे ज़्यादा विचित्र यह बात थी कि बच्चे की गर्दन के दाहिनी ओर पिछले भाग पूरी तरह से घायल था उसके घाव को देखकर ऐसा लग रहा था कि मानो किसी ने उस बच्चे की गर्दन को नोच खाया हो। इस मौत के बाद लगातार नौ दिनों तक बिल्कुल इसी तरह की मौतों का सिलसिला चलता रहा और उस गांव के लोगों के बीच खौफ इस कदर बढ़ गया कि गांव वालों ने vampire हंटर्स की सहायता लेने का फैसला किया। इन vampire हंटर्स ने जब सभी मौतों और उन सभी दस बॉडीज़ की जांच की तो पाया कि सभी मौतों के पीछे किसी पिशाच यानी vampire का हाथ है। उन्होंने जब पीटर की कब्र को खोलकर देखा तो वहां मौजूद सभी लोग हैरत में पड़ गए, क्योंकि उन्होंने देखा कि पीटर का मृत शरीर अभी भी बिल्कुल ताज़ा था और उसके कपड़े खून से भीगे हुए थे। पीटर की छाती में एक छड़ी रखी हुई थी और पीटर के मुंह किसी पक्षी के बाल मिले। पीटर की लाश को उसके कब्र से निकालकर आग में जला दिया गया और उसकी राख को पास एक चर्च के सामने दफना दिया गया ताकि पीटर का पिशाच फिर से ना जाग जाए। इसके बाद पीटर को दोबारा कभी नहीं देखा गया, लेकिन पीटर की छाती में वह छड़ी, मुंह में पक्षी का पंख कहाँ से आए, इसे कोई नहीं सुलझा पाया या पीटर पर किसी प्रकार का कोई अनुष्ठान करके उसे vampire बनाया गया। इस सवाल का जवाब पीटर के राख के साथ हमेशा के लिए जमीन में दफन हो गया। दूसरी कहानी है एलिजाबेथ बाथरी की। एलिजाबेथ बाथरी को द ब्लड काउंटेस के नाम से भी जाना जाता है। उसने 21 अगस्त 1614 तक हंगरी पर राज किया। एलिजाबेथ को इतिहास में सबसे क्रूर महिलाओं में से एक माना जाता है, जिसके चलते गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में सबसे ज़्यादा कत्ल करने वाली महिलाओं में एलिजाबेथ का नाम दर्ज है। बहुत से इतिहासकारों का मानना है कि एलिजाबेथ एक जीती जागती vampire थी। वह लोगों को बहुत क्रूरता के साथ मौत के घाट उतार देती। लोगों को मारने के लिए वह नए नए तरीके अपनाती थी, जिससे मरने वालों को अधिक से अधिक तकलीफ हो। वह अपने शिकारों को सुइयों और कीलों से गोदती ताकि उनके शरीर से धीरे धीरे सारा खून निकल जाए और वह इंसान तड़प तड़प कर दम तोड़ दे। वह लोगों को बिना कपड़ों के बाहर ठंड में छोड़ देती थी जब तक उनका शरीर ठंड की वजह से जम नहीं जाता। यही नहीं, एलिजाबेथ काला जादू करने में भी माहिर थी। 10 से 14 साल की लड़कियों को मारकर उनके खून से नहाया करती थी। उसका मानना था कि 10 से 14 साल की लड़कियों के खून से नहाने से उसका सौंदर्य और भी बरकरार रहेगा। एलिजाबेथ की क्रूरता से तंग आकर उसके अधिकारियों ने एलिजाबेथ को बंदी बना लिया और उसको अपने जीवन के आखिरी दिन जेल में गुजारने पड़े। सन 1614 में एक रात एलिजाबेथ ने अपने जेल के पहरेदार से शिकायत की कि वह अपने हाथों को महसूस नहीं कर पा रही है। एलिजाबेथ ने पहरेदार को बताया कि उसे ऐसा लग रहा है कि उसका पूरा शरीर आग की चपेट में है, उसे असहनीय जलन का एहसास हो रहा है। लेकिन पहरेदार ने एलिजाबेथ की सारी बातों को नज़रअंदाज कर दिया। अगली सुबह एलिजाबेथ को जेल में मृत पाया गया। एलिजाबेथ की मौत के बाद उसे कॉफिन में रखा गया और उसे दफनाने के लिए ले जाया गया, लेकिन दफनाते समय जब कॉफिन को खोला गया तो सबके होश उड़ गए, क्योंकि कॉफिन से एलिजाबेथ की लाश गायब हो चुकी थी। एलिजाबेथ की लाश गायब होने के कारण रहस्य आज तक किसी को पता नहीं चला। वह एक vampire थी या vampire सिर्फ एक धारणा मात्र है या वाकई vampire होते हैं। तो दोस्तों, आपको इस vampire की रहस्यमय कहानी से क्या लगता है, कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।